तो चलिए एसएससी जेई के प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करते हैं। आज का पेपर SSC JE 2022 इलेक्ट्रिकल 14 नवंबर में पूछा गया था। सेक्शन है general intelligence and reasoning, in total 50 question रहेंगे। चलिए एक एक करके सॉल्व करते हैं। सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, select the option figure in which the given figure is embedded, rotation is not allowed, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर हम ध्यान से देखें, अगर रोटेशन आपको अलाउड नहीं करवाना है और आपको ये डायमंड वाला शेप चाहिए, तो डायमंड वाला शेप कहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है? देखो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। Hence option 4 is correct, easy. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। Which of the given letter cluster will replace the question mark in the following series? D U Z B F S X D H Q V F question mark. ये क्वेश्चन मार्क आपको खोजना है और कुछ पैटर्न चल रहा है यहाँ पर, ये आपको पता लगाना है पहले कौन सा पैटर्न है और फिर आंसर आ जाएगा। देखो ऐसे सवाल हमने प्रीवियस क्लासेस में कई सारे किए हैं और मैंने आपको कहा था कि फर्स्ट लेटर कंपेयर करो और पैटर्न खोजो। तो अगर मैं इस चार्ट को बुला लूँ और यहाँ पर जो दिए गए शब्द थे उनको लिखूँ, कौन-कौन से शब्द दिए गए थे, डी यू जेड बी, उसके बाद एफ एस एक्स डी, उसके बाद दिया गया था एच क्यू वी एफ और फिर क्वेश्चन मार्क था, यानी हमको ये चार लेटर्स खोजने हैं, और आखिरी में दिया गया था एल एम आर जी। तो चलिए डी से एफ जाने के लिए कौन सी यात्रा करनी पड़ेगी? सर डी से एफ जाना है ना, दो कदम आगे चलना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है जी, प्लस टू वाला पैटर्न। क्या ये सेम चीज़ इधर भी हो रही है? एफ से एच जाना है सर जी, दो कदम आगे चलना पड़ेगा, तो चलिए दो कदम आगे, यस, तो यही पैटर्न है, दो दो कदम आगे चलना है। एच से दो कदम आगे चले तो जे पर पहुंच जाएंगे, तो प्लस टू करने पर जे, जे से दो कदम आगे चलेंगे तो एल पर पहुंच जाएंगे। तो पहला लेटर तो जे है, पहला लेटर जे सभी में है, क्या ये आपने खोज लिया? पक्का टाइम वेस्ट करते हो आप। हमेशा ऑप्शन को चेक करो, ऑप्शन में क्या मांगा गया है, फर्स्ट और लास्ट फाइंड करके कोई फायदा नहीं है, बीच के दो आपको खोजना है, बीच के दो अगर आपने खोज लिए तो आंसर आपको मिल जाएगा। चलिए तो यहाँ पर फोकस करते हैं अब कि यू से एस में जाना है तो क्या करना पड़ेगा। सर जी यू हमारा यहाँ पर, एस हमारा पीछे है, तो दो कदम पीछे बैकवर्ड वाला मूविंग है, तो क्या यहाँ पर भी दो कदम पीछे? एस से क्यू जाना है तो यस दो कदम पीछे, तो क्यू से दो कदम पीछे चलो तो यहाँ पर आप पहुँच जाओगे ओ पर, तो ये रहा ओ, ठीक है। सिमिलरली अगर हम यहाँ पर चेक करें, जेड से एक्स जाना है, जेड से एक्स दो कदम पीछे, एक्स से वी दो कदम पीछे, वी से दो कदम पीछे, कहाँ पर पहुंच रहे हो? टी पर पहुंच रहे हो। टी पर पहुंच रहे हो तो बीच में ओ टी है, तो देखो जे ओ टी हमको ये मिल गया है, लास्ट वाला हमने फाइंड नहीं किया है। जे ओ टी कहाँ पर है सर? ओ टी जो है वो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन 4 में है, तो मिल गया आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अब ये सीरीज वाला सवाल है, ध्यान से देखना। Which of the following number will replace the question mark in the given series? 4 15 और 48 क्वेश्चन मार्क 4 4 4।
तो सबसे पहले लॉजिक खोजना है कि ऐसा क्या चल रहा है यहाँ पर। उप्स, ये क्या अगले सवाल पर पहुंच गया। हाँ देखो यहाँ पर लॉजिक खोजना है आपको कैसा क्या चल रहा है 4 15 48 और ये 4 4 4 में कुछ A P G P H P series का भनक नहीं मिल रहा है सर जी। अगर ऐसा नहीं है तो पक्का कुछ ना कुछ लॉजिक होगा एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन का। तो चलिए उसके बारे में सोचते हैं कि अगर 4 से 15 जाना है तो सर जी हमको करना पड़ेगा यहाँ पर प्लस इलेवन, 15 से 48 जाना है तो सर जी ऐड करना पड़ेगा 33। तो यहाँ पर कुछ एक पैटर्न दिखाई दिया कि 11 33, क्या ये 11 का टेबल चल रहा है? क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि यहाँ से 11 से 33 जाने के लिए हमको इंटू थ्री करना पड़ता, तो फिर प्लस 33 से यहाँ पर जाने के लिए भी इंटू थ्री करना पड़ता, यानी ये हो जाता प्लस 99। और अगर हाँ तो फिर 48 प्लस 99 कितना आ रहा है सर? 147 आ रहा है। और अगर ऐसी बात है तो इसी लॉजिक के हिसाब से यहाँ पर इंटू थ्री करे तो फिर आ रहा है 297, और फिर 147 में 297 ऐड करे तो सर जी 444 बन रहा है। अगर बन रहा है तो ये पैटर्न बिल्कुल ठीक है, ये लॉजिक बिल्कुल ठीक है, द करेक्ट आंसर इज 147। तो हमेशा याद रखना, सबसे पहले हम चेक करते हैं A P G P H P है या नहीं। अगर वो नहीं है तो फिर पक्का एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, इसी में से कुछ ना कुछ होता है और हमें आंसर मिल जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। Select the option that is, uh, related to the third word in the same way as the second word is related to the first word. ठीक है, नॉर्वे और ओस्लो के अंदर ऐसा क्या संबंध है जो थाईलैंड और क्वेश्चन मार्क में होना चाहिए? Sir Norway and Oslo, sir ji Oslo is the capital of Norway, तो थाईलैंड की कैपिटल क्या है? ये तो कहने की बात है, सभी को पता है, बैंकॉक है ना। अच्छा ये जो सिंगापुर और हांगकांग है इनका तो बात ही नहीं है, इनका कैपिटल हो ही नहीं सकता। अच्छा ये काठमांडू, काठमांडू ये किसका कैपिटल है? ये है कैपिटल ऑफ नेपाल। ठीक है जी, ये है कैपिटल ऑफ नेपाल। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर कैपिटल पूछ रहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ये सिटिंग अरेंजमेंट का सवाल है, बहुत ही प्यारा सवाल है, है ना, कठिनाई वाली कोई बात नहीं है। चलिए सॉल्व कीजिए। 7 people A B C D E F G are sitting in a straight row facing the north. Only 2 people sit to the left of G, only 2 people sit between A and F, A sits to the left of F, D is an immediate neighbor of F to the right, only one person sit to the right of B, E is not an immediate neighbor of G. How many people sits between E and A? जब भी आप ऐसे देखते हो ना, आप कंफ्यूज हो जाते हो, सर ये अंग्रेजी क्या है, कुछ समझ नहीं आया। जब भी ऐसा हो जाता है ना तो इसको डायग्राम में कन्वर्ट करो। इन टोटल कितने आदमी है सर? बेंच पर बिठाना है 7 लोगों को, तो 1 2 3 4 5 6 7।
फिर कहाँ पर देख रहे हैं वो बच्चे लोग? बच्चे लोग देख रहे हैं नॉर्थ को, तो सर जी नॉर्थ ये हो गया, नॉर्थ फेसिंग, यानी राइट हो जाएगा ये साइड, लेफ्ट हो जाएगा ये वाला साइड। बहुत बढ़िया, ठीक है जी, इतना क्लियर हो गया। अब इतना क्लियर हो गया, so what's next? Only two people sits to the left of G. अब इसको है ना अंग्रेजी में लिखना स्टार्ट करो। क्या दिया गया है? सबसे पहले कि दो लोग लेफ्ट में बैठे हैं जी के। अब जी नॉर्थ को देख रहा है ना, उसका लेफ्ट ये बाजू होगा, तो दो लोग यहाँ पर बैठे हैं। अच्छा, इसके बाद क्या दे रखा है सर? इसके बाद दे रखा है only two people sit between A and F and A sits to the left of F. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, दोनों को कंबाइन करते हुए हम ये कह सकते हैं ए पहले, फिर बीच में एक बच्चा बैठा है कि कितने बैठे, ओनली टू पीपल, दो बच्चे बैठे, उसके बाद एफ, ठीक है जी। फिर उसके बाद अगर हम चेक करें तो यहाँ पर कहा गया है D is an immediate neighbour of F to the right. बढ़िया है, डी राइट में है, एफ के राइट में है, तो ये एफ डी हो गया। उसके बाद only one person sits to the right of B, B के राइट में एक ही आदमी है। उसके अलावा, उसके अलावा एक और डेटा दे रखा है सर जी, वो डेटा है E is not immediate neighbour of G, यानी ई जी नहीं हो सकता, ठीक है, ई जी भी नहीं हो सकता और जी ई भी नहीं हो सकता, क्योंकि ई और जी साथ में नहीं बैठ सकते, वो दुश्मन है। अब ये सब मद्देनजर रखते हुए अदालत ने क्या फैसला लिया है? अदालत ने फैसला लिया है इसको कॉपी किया जाए, नेक्स्ट स्लाइड में भेजा जाए ताकि हम कंक्लूजन बना सके। ठीक है जी, कंक्लूजन बनाते हैं अब किसको क्या कैसे बिठाना है ध्यान से देखना। सबसे पहले हम कनेक्टिविटी ढूंढ रहे थे इन डेटा में, तो यहाँ पर सेकंड और थर्ड डेटा में कनेक्टिविटी मिल रही है, तो कंक्लूजन में सबसे पहले हम उन्हीं को लिखेंगे। ठीक है जी, ऐसे आपको स्मार्ट बनना है। तो यहाँ पर ए डैश डैश, उसके बाद एफ, एफ के बाद डी है। अब ध्यान से देखना, दो डेटा को तो हमने फिल कर लिया, अब तीन डेटा यहाँ पर बचे, इनका इस्तेमाल करके आगे की सीटिंग करवानी है। अब केयरफुली, जब भी ऐसा होता है ना, आपको दिमाग लगाना है कि कितने लोग थे, सात लोग थे, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच की तो सीटिंग हो गई है, दो की बची है। अब वो दो कहाँ पर होंगे, यहाँ पर दो होंगे या फिर यहाँ पर दो होंगे या फिर एक इधर एक इधर होगा। तो ऐसे आपको कंफ्यूजन है, वो कंफ्यूजन को दूर करने के लिए अब डेटा को मिलाना पड़ेगा कि इन डेटा से समझ में आ रहा था कि जी के पीछे दो लोग हैं और जी के अगल बगल में ई नहीं होना चाहिए, तो कौन सा स्टाइल होगा? अगर ई इसके बाजू में नहीं होना चाहिए तो बी के बाजू में भेज दे, ई अगर बी के बाजू में भेज दे तो बी तो बुरा नहीं मानेगा। एक काम करते हैं, बी डैश और ये बाद में ई को इधर भेज देते हैं। ठीक है जी, अगर ऐसे कर ले तो अब जी के पीछे दो लोग ना, जी को इधर बिठा दिया तो उसके पीछे दो लोग भी है। अब बचा कौन, सी बचा है, उसको इधर फिल कर देते हैं। देखो आपका हो गया सीटिंग अरेंजमेंट। जो आपका डेटा यहाँ पर रिक्वायरमेंट था वो सारा का सारा यहाँ पर हमने फिल कर दिया है। जब ऐसा हो जाए, अब देखो क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, how many people sit between E and A, E and A के बीच में कितने लोग हैं? अरे एक दो तीन चार पाँच, पाँच लोग हैं। अगर पाँच लोग हैं तो हमारा आंसर आ गया, आंसर इज फाइव। इसलिए अगर आप पीछे जा करके चेक करोगे तो आपको बॉम्बे या ऑप्शन टू बिल्कुल ठीक मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ये वाले बड़े इजी सवाल होते हैं, इसको फटाफट से सुलझाना है, ध्यान से देखो। सर्कल को ऐसे कंप्लीट कर दिया, ये डार्क लाइन है तो मैं ऐसे डार्क बनाऊंगा, फिर ये छोटी सी पतली सी लाइन है, और फिर ये जो देखो ट्रायंगल है ना, ये अपनी डायरेक्शन हमेशा पॉइंट कर रहा है, जिस भी वो नॉर्थ में है तो नॉर्थ में पॉइंट कर रहा है, साउथ में तो साउथ में है ना, वेस्ट में तो वेस्ट में, तो अगर ईस्ट में हो तुम तो ईस्ट की तरफ पॉइंट करो, फिर ये लो ईस्ट की तरफ पॉइंट करवाते हुए ये है हमारा आंसर। यहाँ पर ये देखो ये रॉन्ग हो गया, ये वेस्ट की तरफ पॉइंट कर रहा है, ये भी वेस्ट की तरफ पॉइंट कर रहा है, ये ईस्ट है, ये ईस्ट है। चलो टू एंड फोर में अब कौन सही है? अरे ये डार्क और पतली वाली लाइन में भेद हो गया है ना, उल्टा कर दिया। देखो यहाँ पर पहले डार्क है बाद में लाइट है, पहले डार्क बाद में लाइट इधर नहीं है, इसलिए ये गलत है ना। हाँ इधर पहले डार्क है फिर लाइट है, ये सही है, इसलिए ऑप्शन फोर ठीक है। इजी। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। अगर pardon is to N O D rap, delight is to T H G I L E D, तो एवरीथिंग is to क्या होगा? तो अगेन कुछ ऐसे पैटर्न चल रहा है इन दोनों में, जो पैटर्न आगे भी चल रहा है और आपको आगे भी चलाना है और आंसर कहना है। मैं ये कह रहा था कि pardon is to not wrap, ये तो सेम लेटर से बना हुआ है, तो क्या यहाँ पर लेटर के पोजीशंस अदला बदली किए हैं? पी पहले पी बाद में, A second A second last, R third R third last, okay first first मतलब last, second second last, third third last, ऐसे उनका लॉजिक है। तो मैं लिख देता हूँ, लॉजिक बड़ा सिंपल है। जो फर्स्ट लेटर है वो हो जाता है लास्ट, जो सेकेंड लेटर है वो हो जाता है सेकेंड लास्ट, थर्ड वाला हो जाता है थर्ड लास्ट, और ऐसे ये कहानी आगे बढ़ानी है। चलो बढ़ा लेते हैं। ई जो है उधर जाएगा, अब उल्टा ही तो पढ़ना है ना, इन शॉर्ट एवरीथिंग को उल्टा पढ़ो। क्या यहाँ पर एवरीथिंग नहीं सर जी, ये गड़बड़ हो गया इधर, ठीक है ये गड़बड़ है इधर। अच्छा ये एवरीथिंग हो गया सही, डन। अच्छा इधर एवरी टी वाई गलत है, इधर E V R Y every तो है, थिंग के अंदर टी पहले आना चाहिए, एच कर दिया पहले, ठीक है जी। तो ये मैंने आपको बता दिया, एग्जाम में नीचे जाना भी नहीं है, अगर एक बार आपको मिल जाए वहीं पर ख़त्म करनी है कहानी और आगे बढ़ना है। समय का कीमत है इस पेपर में, तो समय वेस्ट नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अब ये ऐसे वाले सवाल मैंने आपको समझाया है कैसे करना है जी। सबसे पहले ये कॉपी कर लो, H dash K N dash Q T U V U W dash A dash F, copy कर लिया। अब ये चार बार इसको कॉपी करो, फिर एक एक करके ऑप्शन में जो जो दिया गया है उसको फिल करो, ठीक है जी। चलो तो ये सब अब एक एक करके ध्यान से देखिएगा कि हमारे पास है यहाँ पर ऑप्शन वन के हिसाब से आई ओ वाई सी, उसके बाद है जे ओ जेड सी, उसके बाद है आई ओ जेड सी, उसके बाद है I P Z C.
कुछ पैटर्न मिल रहा है? देखो मैं हमेशा आपको कहता हूँ पैटर्न खोजना है, same same Z A C F same same same, ऊपर डिफरेंट है तो ऊपर डिफरेंट है तो वो गलत हो गया। अब फिर इधर मैं देख रहा था N O Q T U W, N O Q T U W, N O Q T U W, नीचे नहीं है वो गलत हो गया। अब इनमें कुछ ऐसा चल रहा है एच आई के एन, एच आई के, एच आई के, देखो मिला आपको, एक बारी ये मिस हो गया, एक बारी यहाँ पर मिस हो गया, एक बारी यहाँ पर मिस हो गया, तो कौन अनमिस्ड था? ये। तो ट्रिक के हिसाब से ये सही होना चाहिए। देखो ऑप्शन थ्री सही हो गया। अब अगर आपको लॉजिक खोजना है कि सर जी लॉजिक क्या है कि ये सही कैसे हो गया, तो लॉजिक खोजने के लिए आपको ये वाला चार्ट वापस से बुलाना है। बुलाने के बाद आपको चेक करना है कि अगर मुझे एच से आई जाना है तो कौन सी यात्रा है, एक कदम की यात्रा आगे। अगर आई से के जाना है तो दो कदम की यात्रा आगे। अगर के से एन जाना है तो तीन कदम की यात्रा आगे। एन से ओ जाना है तो एक कदम की यात्रा आगे। मुझे लगता है आपको पैटर्न मिल चुका है। ओ से क्यू जाना है दो कदम की यात्रा, क्यू से टी तीन कदम की यात्रा, एक कदम की यात्रा, दो कदम की यात्रा, तीन कदम की यात्रा। यहाँ पर कितना है, है ना? अगर मैं सही जा रहा हूँ तो ध्यान से देखना, क्या मैंने हड़बड़ी में गड़बड़ी कर दी? हाँ जी, हड़बड़ी में गड़बड़ी। यहाँ पर देखो टी से यू जाने के लिए, टी से यू जाने के लिए एक कदम की यात्रा, यू से डब्ल्यू दो कदम की यात्रा, डब्ल्यू से जेड तीन कदम की यात्रा, जेड से ए एक कदम की यात्रा, दो कदम की यात्रा, तीन कदम की यात्रा। So plus one plus two plus three, ऐसे ये पैटर्न चल रहा था। ये पैटर्न के हिसाब से हमारा ऑप्शन थ्री करेक्ट है। बट मैंने आपको जो ट्रिक दिया है ये सारे के सारे ऑप्शन पुट करो इस सीरीज में, फिर बाद में कॉमननेस खोजो, अनकॉमन गलत हो जाता है। जनरली स्पीकिंग 99% टाइम ये ट्रिक चलता है, और वो ट्रिक लगाने के बाद आपको पैटर्न भी चेक करना है फॉर दी 100% कंफर्मेशन। नहीं भी करो तब भी चल जाता है 99% टाइम। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन को देखते हैं। Select the option that is embedded in the given figure, rotation is not allowed. अब ये थोड़ा सा ट्रिकी है ना, बहुत सारे यहाँ पर फिगर्स को मिक्स किया गया है। अगर ध्यान से देखूँ तो ऐसी तीन लाइन, ऐसे तीन हमको मिल रहा है क्या? तीन तो नहीं मिल रहा है, ऐसे परफेक्टली तीन तो नहीं मिल रहा है, तो ये गलत है। ऐसे तीन भी नहीं मिलेगा, दो दो मिल सकता है। जैसे ये वाला फिगर आपको कहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये देखो, ये दो वाला यहाँ पर एग्जैक्टली दिखाई दे रहा है, तो ये सही है। क्या ये गलत कर दे फिर? नहीं जी, ये भी तो हमको दिखाई दे रहा है ना। कहाँ पर दिखाई दे रहा है सर जी? ये देखो, ये जो मैं शेड कर रहा हूँ इसमें तो ऐसा ही दिखाई दे रहा है, बट देखो दोनों में फ़र्क है। ये जो है ये थोड़ा सा पतला है, ये जो है बड़ा वाइड स्प्रेडेड है ऐसा, है ना। आप इसमें देखो ना, ये वाली एरिया और ऊपर इसको, तो दोनों सेम एरिया वाइज नहीं है ना, ये वाला थोड़ा सा ऐसे वाइड से स्प्रेडेड है, हेंस इसलिए यहाँ पर ऑप्शन फोर को खारिज करना पड़ रहा है। नहीं तो अगर ये वाला ऑप्शन नहीं होता ना, तो शायद से हम ऑप्शन फोर को ठीक मानते हैं। बट फिलहाल ये दो में से मोर एक्यूरेट क्या है, मोर एक्यूरेट ये है, ये थोड़ा सा लेस एक्यूरेट है, इसलिए ऑप्शन फोर को गलत कह रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। Which of the following interchange of number would make the given equation correct. तो यहाँ पर इंटरचेंज करने के बाद, अब ऐसे सवाल है ना, थोड़े से टाइम टेकिंग होता है, एक एक करके ऑप्शन पुट करना है और चेक करना है। अगर ऑप्शन वन को पुट किया कि इंटरचेंज करो, सेवन की जगह आप ट्वेंटी, ट्वेंटी की जगह आप seven as per the option one, तो यहाँ पर आंसर आ रहा है twelve into twenty divide by four plus twelve minus twenty की जगह seven that is equal to five. अच्छा जी, अब यहाँ पर अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो four one jar four three jar, क्योंकि डिवीजन है ना, this multiply divide by four, तो ये अगर हम ऐसे करेंगे या फिर उल्टा भी करना है तो कर लो, फोर वन ज़ार फोर फाइव ज़ार, ये आपके ऊपर है, जैसे आपको ठीक लगे। मैं तो four one jar four three jar करूँगा और कह दूँगा टोटल सिक्सटी है, है ना। ये सब कैलकुलेशन करने के बाद थ्री इंटू ट्वेंटी सिक्सटी आ रहा है और फिर यहाँ पर plus twelve minus seven that is equal to five. तो एडिशन करना पड़ेगा। अब कितना आ रहा है एडिशन करने के बाद, seventy two minus seven that is equal to five हो रहा है क्या? This is not equal, बहुत सिंपल सी बात है। अगर नॉट इक्वल तो फिर यहाँ पर ऑप्शन वन गलत हो जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन टू को देखते हैं। तो यह वाला ऑप्शन जो गलत था इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि नोट्स रेफर करते टाइम आपको आसानी हो। नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं होती हमारी क्लास में, आपको ऐप के अंदर फोल्डर के अंदर पीडीएफ में ये सारा मिल जाता है। चलिए अब फाइव की जगह यहाँ पर फाइव की जगह सेवन आ जाएगा, सेवन की जगह फाइव आ जाएगा, ऐसे रिप्लेस करना है। तो यहाँ पर twelve into five divide by four plus twelve minus twenty that is equal to seven. अब ध्यान से देखना, अब ध्यान से देखना, अब जब ये मल्टीप्लाई होने के बाद डिवाइड होगा तो यहाँ पर four one jar four three jar five into three fifteen plus twelve minus twenty that is seven. तो अब एडिशन करो तो twenty seven minus twenty seven जो हो रहा है हो रहा है, तो हो गई बात खत्म। फिर तो आगे बढ़ना भी नहीं है, टाइम वेस्ट करना भी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन के सामने है, question number eleven. Select the option that is related to the fourth term in the same way as the first term is related to the second term and the fifth term is related to the sixth term. तो ऐसे आप बताओ क्या है ऐसे संबंध, ऐसे first second third fourth fifth six same pattern same चीज़ें शेयर कर रहे हैं। ये थोड़ा सा कठिन रहेगा जरूर, क्योंकि ninety one is to six बड़ा अटपटा नंबर है, बड़ा अजीब है, है ना। तो ये क्या आप पैटर्न खोज रहे हो? देखो ऐसे नहीं कर सकते कि आप इसमें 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 ऐसे पैटर्न खोज रहे हो, नहीं, पैटर्न खोजना है पहले दो में वही पैटर्न इनमें और वही पैटर्न क्वेश्चन मार्क और सेवन में होना चाहिए। अब लगाओ दिमाग ninety one is to six. अब ऐसे सवालों में एक्चुअली समय देना होता है, इतना ईजिली बनेगा नहीं, है ना। आप मनी मन सोच रहे थे कि यार नाइन्टी वन लाने के लिए क्या करे, सिक्स इंटू सिक्स भी करे तो थर्टी सिक्स होता है, फिर अगर एक और सिक्स कर दे तो ट्रिपल डिजिट आ जाएगा।
91 तो आएगा नहीं, तो क्यूब का तो चक्कर है नहीं, क्यूब का चक्कर है नहीं। अब 91 पर आए कैसे? तो आपको यहाँ पर दिमाग लगाना है कि अगर 6 को हम मल्टीप्लाई करें 5 से तो 6 फाइव ज़ा थर्टी हो जाता है। अब 5 यानी हमने किया 6 माइनस वन, राइट? और फिर 30 आने के बाद अगर हम 3 से मल्टीप्लाई करें तो 90 हो जाता है। 90 के बाद अगर एक ऐड करें तो 91 हो जाता है, ठीक है जी। तो यहाँ पर हमने देखा 91 इस टू सिक्स के अंदर हमने क्या किया, इस 6 को लिया, उसके एक कम से हमने उसको मल्टीप्लाई करवाया, फिर 3 से मल्टीप्लाई करवाया, फिर एक से ऐड करवाया, तो ओवरऑल आ गया 91। चलो अगर ये पैटर्न आपको समझ में आ चुका है तो क्या सेम चीज़ one sixty nine is to eight में भी चल रहा है कि हमने 8 को लिया, उसके एक कम से हमने उसको मल्टीप्लाई करवाया, यानी एट माइनस वन सेवन से, और eight into seven into three करने के बाद हमको आया है 168, जिसको हमने एक से ऐड करवाया और आंसर आ गया 169। सर ये पैटर्न चल रहा है। अगर ये पैटर्न चल रहा है तो अब आपको आंसर मिल जाना चाहिए। जैसे अब आपका आंसर क्या होगा कि क्वेश्चन मार्क इज टू सेवन, तो 7 को उसके एक नंबर कम से मल्टीप्लाई कराओ, फिर 3 से मल्टीप्लाई कराओ और फिर ऐड कराओ, तो आपको क्वेश्चन मार्क मिल जाएगा। तो ये कितना आ रहा है जनाब, six into seven into three, one twenty six plus one, one twenty seven. This is your answer. Easy, इतना भी ईजी नहीं था, बट एक बार पैटर्न समझ में आ गया तो बहुत ही ईजी हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। ये वाले थोड़े कैलकुलेटिव होते हैं, जरा ध्यान से संभल करके। If A denotes plus, B denotes multiplication, C denotes subtraction, D denotes division, then what will be the value of the following expression? तो चलो ये इतना भी कैलकुलेटिव नहीं है, लेटर्स की जगह सिंबल्स रखना है और कैलकुलेट करना है एज पर बोर्ड मास। तो C की जगह माइनस, A की जगह प्लस, D की जगह डिवीजन, फिर B की जगह मल्टीप्लिकेशन। तो बोर्ड मास के हिसाब से अगर हम देखें ध्यान से तो यहाँ पर इसको अगर हम करेंगे डिवीजन फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन फोर ज़ार फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो यहाँ पर forty five minus twenty three plus twelve आ जाता है। फिर एडिशन करेंगे तो ये ऐड होने के बाद 57 माइनस ट्वेंटी थ्री बचेगा, जो हो जाता है 34। Done and dusted, easy. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये, ये इसमें एक मिनट के ऊपर लग जाता है। Select the correct combination of the mathematical sign that can sequentially replace percentage and balance the given equation. तो यहाँ पर एक एक करके सिंबल रखना है, चेक करना है। ऑप्शन 1 के हिसाब से अगर हम जाए तो यहाँ पर हमको कहना पड़ेगा 32 minus four plus twelve division of four into six that is equal to five plus one. अगर मैं ध्यान से देखूँ बोर्ड मास के हिसाब से यहाँ पर इसको पहले करना पड़ेगा four one jar four three jar six into three eighteen, तो यहाँ पर thirty two minus four plus eighteen is equal to five plus one six क्या हो रहा है। तो यहाँ पर ऐड करके चेक कर लो ना, ये दो को ऐड किया तो पचास minus four is not equal to six, बात हो गई खत्म, ऑप्शन हो गया गलत। अगर ऑप्शन हो गया गलत तो आगे बढ़ो, और ऐसे आपको कितने बार करना पड़ेगा, करना पड़ेगा जब तक आंसर नहीं आ जाता जी, क्या ही करे।
यहाँ पर अब सेकंड ऑप्शन को अगर हम देखें तो सेकंड ऑप्शन के हिसाब से 32 two minus four plus twelve into four that is equal to six divide by five plus one. Again division के हिसाब से अगर जाए तो यहाँ पर six divide by two one point two, one point two plus one fraction आ रहा है, तो यहाँ पर ही आ गया आपका फ्रैक्शन 1.2 प्लस 1 2.2 हो जाएगा। क्या फ्रैक्शन इधर से आएगा? आ ही नहीं सकता, यहाँ पर होल नंबर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर होल नंबर आएगा, फ्रैक्शन आ नहीं सकता, तो L H S is not R H S, हो गई बात खत्म। ऐसे आपको स्मार्ट बनना है, जरूरी नहीं है कि पूरा पूरा सॉल्व करते बैठो, बेसिक्स आइडिया भी अगर आ गया ना तो आंसर आ जाता है जी। चलिए अब ऑप्शन थ्री को देखते हैं। ऑप्शन थ्री आपकी स्क्रीन के सामने, thirty two plus four minus twelve divide by four into six that is equal to five plus one. क्या हो रहा है क्या L H S R H S same? Check कर लो जी, है ना। तो यहाँ पर four one jar four three jar six into three eighteen, तो यहाँ पर thirty two plus four minus eighteen that is equal to five plus one six. अब अगर मैं ध्यान से देखूँ तो यहाँ पर एडिशन करने पर थर्टी सिक्स आ रहा है, थर्टी सिक्स को अठारह से सब्ट्रैक्ट करें तो यहाँ पर अठारह बचना चाहिए, तो छः तो नहीं बचेगा, छः नहीं बचेगा तो L H S is not R H S, हो गई बात खत्म। अगर बात खत्म हो गई सर जी तो यहाँ पर आपने एक एक करके सभी को उड़ा दिया, एक एक करके सभी को उड़ा दिया, तो ऑप्शन एलिमिनेशन अब क्या कहता है, जो बच गया वो सही, कौन बच गया, ऑप्शन फोर बच गया वो सही। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। अब ये वाले सवाल मैंने कहा है आपको कोई चारा नहीं है हमारे पास, एक एक करके सारा फिल ही करना पड़ेगा। Dash C, oops not C, H A dash I S dash A C dash A R I dash M A C H dash R dash S M A. देखो ध्यान से, कॉपी एक बारी, दो बारी और ये तीन एंड चार, ठीक है, चार बार कर लिया कॉपी। अब एक एक करके सब्स्टिट्यूट करो। यहाँ पर सी एम आर है ना, पहले सी एम आर है, पहले उसको फिल कर लेते हैं सी एम आर, फिर हसी एच ए एस आई, हसी तो ऐसा नहीं है कि फंसी, यहाँ पर हमको खेलना नहीं है, हमको सॉल्व करना है। C R M, C R M, फिर एच एस ए आई, फिर उसके बाद हमारे पास है M R C, M R C, उसके बाद क्या है ए आई एच एस, उसके बाद क्या है M R C again, M R C, उसके बाद हमारे पास है एस एच ए आई। एक बार एक बार ये लिख दिया ना आपने, फिर ज़िंदगी हो जाती है मस्त। देखो ध्यान से, अब अब क्या करेंगे, अब इतना सारा है, अगेन यहाँ पर एनालिसिस करना पड़ेगा। एनालिसिस करते समय हमको क्या मिला यहाँ पर, हमको एनालिसिस करते समय मिला यहाँ पर ये और ये सेम है, ऊपर नीचे वाला सेम नहीं है। फिर अगर इधर को देखा तो इधर को देखने के बाद हमको दिखाई दिया कि ये और ये का नहीं, सब अलग ही है यहाँ पर, ए एस आई एच है, सब अलग है। अब क्या करें सर जी, अब क्या करें, मतलब अगर सब अलग है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इधर भी दो दो का पैटर्न नहीं, इधर भी सब अलग अलग ही चल रहा है, कुछ ऐसे खास हमको पैटर्न नहीं दिखाई दे रहा है। तो बस ये जो आपने पकड़ा है यहाँ पर करिश्मा, करिश्मा ऐसा कुछ रिपीट हो रहा है, करिश्मा करिश्मा सर हो रहा है रिपीट, एक में ही हो रहा है, बात हो गई खत्म, ठीक है। ये था आपका word repeating itself, charisma repeating itself हो गया, डन एंड डस्टेड। यहाँ पर ऑप्शन टू ठीक है। तो जब आपको ऐसे पैटर्न्स एलिमिनेशन के लिए नहीं मिले तो वर्ड रिपीटिशन वाला आपको खोज लेना चाहिए, उससे कहानी हो जाती है आसान, ठीक है जी। तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर 15 को पढ़ते हैं। Pointing to a lady, Prakash said the daughter of her only sister is the sister of my wife, how is the lady related to Prakash. अब पढ़ने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स कहेंगे कुछ समझ नहीं आया। होता है ऐसा, ब्लड रिलेशनशिप में कुछ सवाल होते हैं जो बड़े कठिन होते हैं, तो उनको सुलझाने के लिए आपको पीसेस खोजने पड़ेंगे। सबसे पहला जिप्सॉ पीस जो है वो ये है कि प्रकाश कह रहा है, तो प्रकाश एक लड़का है, वो कुछ कह रहा है। क्या कह रहा है? पॉइंटिंग टू अ लेडी, उसने कहा दी डॉटर ऑफ हर, यानी लेडी है ना, the daughter of the lady only sister is the sister of my wife, यानी प्रकाश की वाइफ तो है। देखो कैसे हमको हिंट मिल रहा है, प्रकाश की वाइफ है। और यहाँ पर कुछ और कनेक्टेड था, sister of my wife, wife की सिस्टर, वाइफ की सिस्टर, ये देखो है ना, जिसको हम हिंदी में कहते हैं साली, वाइफ की सिस्टर। अब यहाँ तक तो हम पहुँच गए, प्रकाश की ये रही वाइफ और उसके बाजू में जो गोला बनाया है वो वाइफ की सिस्टर है। चल आगे क्या, अब ये वाला थोड़ा कठिन है इसलिए फोकस के साथ। The daughter of her only, अब ये जो हर है वो है लेडी है ना, so the daughter of lady only sister, मतलब ये जो लेडी है उसकी एक ओनली सिस्टर है, ये, ये है उसकी ओनली सिस्टर। और अब वो कह रहे हैं the daughter of her only sister, अब ये जो ओनली सिस्टर है उसकी जो डॉटर है वो थी सिस्टर ऑफ प्रकाश वाइफ, ठीक है जी, वो थी सिस्टर ऑफ प्रकाश वाइफ। तो ये हमारा डायग्राम हो जाता है कंप्लीट। अब फाइनली पूछ क्या रहे हैं, what is the relationship between lady and Prakash. So what is lady related to Prakash. Prakash की नज़रों से अगर हम देखें तो वो लेडी क्या है, प्रकाश की नज़रों से देखें तो प्रकाश की वाइफ और उसकी सिस्टर, ये मिला करके उनकी ये है इक्वलती एक माताजी, और प्रकाश के लिए वो माताजी हो जाएगी फ्रॉम अदर, है ना, फ्रॉम अदर साइड, तो मदर इन लॉ, तो mother in law, but mother in law के बारे में तो नहीं पूछ रहे थे, क्या पूछ रहे थे, mother in law की जो बहन है वो प्रकाश के लिए क्या है, मदर इन लॉ की बहन, sister, so sister of mother in law, easy, sister of mother in law. अगर हम इन दोनों का कनेक्शन देखें जो था हमारे पास ऑप्शन 2 के अंदर, सो ऑप्शन 2 इज करेक्ट। बहुत ईजी था, है ना। मदर सिस्टर नहीं हो सकता क्योंकि प्रकाश की मदर की सिस्टर थोड़ी ना है, इन लॉ की सिस्टर है ना, मदर इन लॉ की सिस्टर है, ग्रैंड मदर स्टेप मदर ये सब तो नहीं है। तो बात हो गई खत्म। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 को पढ़ते हैं। अगेन सिटिंग अरेंजमेंट से सवाल है, ध्यान से देखिएगा आप। अमन, बबन, चारू, दीपक, ईशा, फीजा, गौरव, ये सब है ना, ये जानबूझ करके लिखा है ताकि आपका समय वेस्ट हो। देखना आपको A B C D E F G ऐसे 7 फ्रेंड है, all have different heights. B is taller than F but shorter than E, E is not the tallest, Aman is the tallest, then both F and C, Charu is tallest than G, Aman is tallest than only 3 friends, who is the tallest. तो यहाँ पर टॉलेस्ट पूछा जा रहा है, जब भी ऐसे सवाल आ जाए तो अगेन आपको इनइक्वालिटीज बनानी है। जैसे Baban is taller than Fiza but shorter than Isha, तो हम कहेंगे B is greater than F but छोटा है इससे, ठीक है जी। Second, E is not the tallest, तो ई को पहला दर्जा नहीं मिलना चाहिए, ठीक है, जो टॉलेस्ट का दर्जा है वो ई को नहीं मिलना चाहिए। So who is the tallest, E तो नहीं है, हमको भी दिखाई दे रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Aman is the tallest then both Fiza and Charu, यानी ए जो है वो बड़ा है किससे, एफ एंड सी से, दोनों से बड़ा है। अब finally statement number 4, Charu is tallest या taller than Gaurav, so C is greater than G. और फाइनली एक और है, अमन जो है is taller than only 3 friends, तो ये ग्रेटर है डैश ग्रेटर है डैश ग्रेटर है डैश, बस ये तीन ही लोगों से अमन बड़ा है, इससे ज़्यादा नहीं है। अगर ऐसी बात है ये सबको कंबाइन करते हुए हमको कुछ कंक्लूजन बनाने हैं तो उप्स, डेटा को इधर ही, हमारे पास फ्री स्लाइड नहीं, चलो कोई बात नहीं, हम एक फ्री स्लाइड जोड़ देते हैं, सख्त हमको ज़रूरत है यहाँ पर फ्री स्लाइड की। चलो तो उसके लिए हमको ये डिलीट करना पड़ेगा। और ये देखो टेंशन मत लो, ये जो प्रीवियस हमारी स्लाइड है उसी में से ये डेटा चुराया है। अब ये डेटा का कोई हमारा काम नहीं क्योंकि नेक्स्ट स्लाइड में आ चुका है। चलिए अब कंक्लूजन बनाते हैं। कंक्लूजन, कंक्लूजन हमारा ये है कि टॉलेस्ट हम पहले लिखेंगे, उसके बाद शॉर्टेस्ट इधर आ जाएंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पर ये वाला से स्टार्ट करना थोड़ा सा सेंसिबल लगता है, तो 1 2 3 4 5 6 7, तो सेंसिबली स्टार्ट करेंगे ए डैश डैश डैश, तो ये देखो ए इधर आ जाएगा, तभी तो हम कह सकते हो ना वो सिर्फ और सिर्फ 3 लोगों से बड़ा है, सिर्फ और सिर्फ 3, तो ये वाला डेटा हमने उतार दिया। अब उसके बाद ए जो है वो एफ एंड सी से बड़ा है, चलो ये भी ठीक है। फिर एफ के पीछे 2 लोग होने चाहिए, बी एंड ई, है ना, और सी के आगे 1 होना चाहिए। अब लगाओ दिमाग, अब मैं ये दिमाग लगा रहा था कि A greater than F and C है, अगर F इधर रखे C इधर रखे तो G को यहाँ पर जगह मिल सकती है। देखो ना, C ग्रेटर देन G तो C को जगह मिल सकती है। उल्टा लिखते ना, अगर C एंड F तो फिर G को जगह कहाँ मिलती है ना, G को जगह नहीं मिलती, इसलिए इस प्रकार से लिखने में C के बाद G को जगह मिल रही है। चलिए ये बात तो क्लियर हो गई। अब इसके पहले कौन आएंगे, तो ये वाला डेटा देख लो, E greater than B greater than F। अच्छा, अगर ऐसी बात है और E टॉलेस्ट नहीं होना चाहिए ना, तो E को यहाँ पर रखा नहीं जा सकता, ऑब्वियस सी बात है। फिर E आ जाएगा यहाँ पर, B आ जाएगा यहाँ पर। अब कौन बच गया है, A B C, D बच गया है, so D is the tallest हो गया, done and dusted. Deepak option 3 समझ में आ रहा है। सिटिंग अरेंजमेंट जब भी आपको करना हो तो इजी डेटा से स्टार्ट करो, उससे कंबाइन वाला डेटा देखो, फिर उससे कंबाइन वाला डेटा और लॉजिक बिठाने का स्टार्ट करो। उधर पॉसिबिलिटीज आएगी केसेस बनने की, तो केसेस भी सोचो, अगर फिट नहीं हो रहा है तो फिर वो केस सोचना ही गलत है, जो फिट हो रहा है वहाँ से फिर स्टोरी को आगे बढ़ाओ, ईजी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं ब्लड रिलेशनशिप से एक और सवाल। Question number 17, pointing at a man, Shobha said he is my husband's daughter's mother's father, how is that man related to Shobha. अब जो शोभा है लड़की है, है ना, उसने एक आदमी को पॉइंट किया, ही इज़ माई हस्बैंड, तो शोभा का एक हस्बैंड है, he is my husband's daughter, husband की एक डॉटर है, डॉटर्स मदर्स यानी खुद शोभा हो गई, मदर्स फादर, तो ये, ये है, ठीक है। वो जो मैन पॉइंट करके कह रही थी ना शोभा, वो एक्चुअली इनके फादर जी ही है, ठीक है। उल्टा सुल्टा घुमा फिरा करके कहा, जो आम सी बात है, लड़की ऐसी ही करती है, ठीक है, उसमें कोई नया बात नहीं है, इसी बात पर कमेंट मत कर देना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, question number 18, select the option figure in which the given figure is embedded, rotation is not allowed. ये ट्रायंगल आपको चाहिए, टेढ़ा वाला ट्रायंगल, टेढ़ा वाला ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, ये मोटू सा ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, ऊपर पतलू सा है, है ना। और थोड़ा डायरेक्शन में भी देखो, ये ऐसे पॉइंट है, ऑप्शन 1 में ऐसे पॉइंट है। हाँ ये वाला ठीक लग रहा है ना, ये डिट्टो एकदम मैच कर रहा है, ये बिल्कुल ठीक है। हाँ, और यहाँ पर थोड़ा सा अटक गया, देखो यहाँ पर ये डॉट है ना, मिस कर दिया उन्होंने, नहीं तो वो भी ठीक था। उसके अलावा अगर बात करें तो इधर भी थोड़े एकदम फ्लैट सा हो गया है, है ना, तो उतना नहीं चाहिए, खाते पीते घर का नहीं चाहिए, सुकड़ा सा पतला सा चाहिए। चलो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। How many rectangles are there in the given figure, कितने रेक्टेंगल है जनाब। तो यहाँ पर मैंने इसको बांट दिया है अलग अलग जिप्सो में। देखो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे छोटे छोटे वालों के लिए, 1 2, ये देखो ये फर्स्ट, ये सेकंड, जो सीधे सीधे आपको दिख रहे हैं, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स, ये सेवन, है ना, ऐसे हमने देख लिया, इसमें तो कोई कठिनाई वाली बात नहीं है। फिर उसके बाद हमने देखे, ये देखो ऐसे वाला स्लांट एकदम से रखा है, उसको 8 कह देते, इधर वाला 9 कह देते। फिर, फिर सर जी, फिर मैं देख रहा था कि ये 10, ये ग्यारह, ये बारह, है ना। अगर ये हम देखें तो ये दस, ये ग्यारह, ये बारह, इधर ही बात खत्म हो जाती है कि greater than eleven is the answer. Yes, है ना, ये चौथी की तो ज़रूरत भी नहीं हमको पड़ी। तो यहाँ पर ही हमने कह दिया greater than eleven, so option one is absolutely correct. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपकी स्क्रीन के सामने। अब ये वाला बड़ी मशक्क़त हमसे करवाएंगे क्योंकि वो स्टार की जगह एक एक करके सिंबल रखना है, फिर हमको आंसर कहना है। तो ठीक है जी, कर लेते हैं। सेवेंटी फोर, उसके बाद मल्टीप्लाई थर्टी टू, उसके बाद सब्ट्रैक्ट एट प्लस डिवाइड, ये आना चाहिए एटी टू के बराबर। ऐसा होगा क्या? चलो हम देख लेते हैं ऐसा होगा या नहीं। ये है थ्री, ठीक है, और ये इतना बड़ा नंबर बन जाएगा कि इतना सा सब्ट्रैक्ट करने के बाद L H S R H S नहीं बनेगा, ये अपने आप में है टू थ्री सिक्स एट। तो कैसे बनेगा फिर L H S R H S? तो हमने थोड़ा सा बेसिक लॉजिक लगा लिया, this is way bigger, way bigger and a less subtraction, so L H S is not R H S, हो गई बात खत्म, है ना। तो यहाँ पर हम लिखेंगे this was big and this is small, so L H S is not R H S, done. Cut paste का बिजनेस, आगे बढ़ो, सेकंड वाले को देखो। अब सेकंड वाला क्या कहता है? सेकंड वाला कहता है सेवेंटी फोर के बाद सब्ट्रैक्शन, उसके बाद डिवीजन, फिर प्लस, फिर मल्टीप्लिकेशन, ये सब कर लेने के बाद एटी टू आ जाना चाहिए। ये एट वन ज़ार है, ये एट फोर ज़ार है, फिर हमको करना है मल्टीप्लिकेशन, ये हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। ट्वेल्व होने के बाद हम देख रहे हैं यहाँ पर कि सर जी एडिशन आप पहले करोगे ना, तो कर लो इसका एडिशन। एडिशन अगर आप पहले करोगे तो आंसर आ रहा है एटी सिक्स, फिर माइनस करोगे चार से तो यस ये एटी टू के बराबर आएगा। L H S is R H S, so option two is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने।